नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज मैं आपके लिए moong dal Namkeen लेकर आई हूँ। इसे mogar भी कहा जाता है। और ये नमकीन आप एक बार बना लेंगे तो महीनों भर आप इसे खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। और आज मैं दो तरीके से बनाना बताऊंगी आपको, एक बिना फ्राई किए और एक फ्राई किए। अब बिना फ्राई किए moong dal भी इसकी जैसी ही बनती है, बहुत टेस्टी लगती है। जो लोग तेल का इस्तेमाल कम करते हैं ना, नहीं खाते, उनके लिए भी ये बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए जल्दी से बना लेते हैं moong dal Namkeen यानी कि mogar. वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा।
तो देखिए, मूंग की दाल की नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमें चाहिए मूंग की दाल। तो दाल हमें कैसी चाहिए, बिना छिलके वाली, धुली हुई जो दाल आती है ना, वो लेने वाली हूँ मैं। और दो कप लूँगी, आप चाहे जितनी बना सकते हैं अपने हिसाब से। मैंने दो कप की क्वांटिटी रखी है। और दाल आपको कैसी लेनी है, जो थोड़ी बड़ी आती है ना मूंग की दाल में, वो वाली दाल आपको लेनी है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी आप कितना भी डालें, ती-, तीन चार कप या तीन चार गिलास जितना आपको डालना है, पर इतना डालिए कि दाल अच्छे से फूल सके, बढ़िया से फूल सके। अब इसे थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए, बढ़िया से फुलाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच मीठा सोडा। जो खाने वाला मीठा सोडा आता है ना, वो लिया है मैंने। अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और देखिए, दाल को मैंने अभी वॉश नहीं किया है, ऐसे ही इसे भिगोया है। दाल को पहले धोना नहीं है हमें, ऐसे ही भिगो कर छोड़ देना है। और अब इसे मैं चार से पाँच घंटे के लिए इसी तरह से छोड़ दूंगी भीगने के लिए। कम से कम इसे चार से पाँच घंटे तो चाहिए ही चाहिए। तो अब आप इसे इसी तरह से छोड़ दीजिए, तो उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। अब यहाँ देखिए दाल अच्छे से भीग चुकी है। देखिए पानी थोड़ा कम था, मैंने और डाल दिया था इसमें। और देखिए दाल कितने अच्छे से भीग चुकी है। देखिए इस तरह से बड़ी हो गई है, फूल गई है। और जब मैं इस तरह से नाखून लगा रही हूँ ना, तो बहुत ही आराम से टूट रही है। देखिए बढ़िया से तैयार हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, दाल को धोना है। और दाल को धोते समय ध्यान रखिएगा, हमने इसमें मीठा सोडा डाला था तो वो सारा हटाना है और इसे बहुत अच्छे से छः से सात बार पानी में डालकर अच्छे से धोना है और मसल कर धोइएगा। मैंने पहले भी आपको चने dal namkeen की वीडियो बताई थी, उसमें बताया था धोने का तरीका किस तरह है। इसको अच्छा से मसल मसल कर धोइएगा। अब यहाँ पर मैंने इसे धो लिया है और छन्नी में डाल दिया था कि एक्स्ट्रा पानी होगा ना जो निकल कर बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक कपड़ा लिया है मैंने, तो यहाँ कपड़े पर देखिए मैंने सूती कपड़ा लिया है और इस पर इस नमकीन को डाल देंगे। देखिए मैंने किचन काउंटर पर ही डाला है। अगर आप चाहें तो इसे दस से पंद्रह मिनट के लिए आप बाहर धूप में सुखा सकते हैं। अगर आपके यहाँ धूप नहीं भी आती है तो भी कोई बात नहीं है, आप इसी तरह से छोड़ दीजिए। हमें इसे बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं है, बस इतना कि इसका पानी हट जाना चाहिए। जब हम हाथ लगाए इसे छुएं तो पानी नहीं आना चाहिए। तो आधा घंटा लगेगा इसे, तीस मिनट लगेगी बस, ज़्यादा नहीं लगेगा।
क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं सुखाना है। देखिए हाथ को देखिए किस तरह से गीला कर रही है ना और कैसे चिपक रही है, तो बस ये पानी हट जाना चाहिए, इतना ही इसे सुखाना है और इसमें आपको आधा घंटा लग जाएगा। अगर आप चाहे तो धूप में रख सकते हैं, मैंने कहा आपसे 10 से 15 मिनट के लिए धूप में भी रखेंगे तो मिनटों में तैयार हो जाएगी, लेकिन धूप नहीं आती है तो आप इस तरह से छोड़ दीजिएगा इसे। तो देखिए दाल को आपको क्या करना है, बीच बीच में इस तरह से हाथ इसमें हिलाते रहना है इसको, ताकि दाल ऊपर नीचे होए और अच्छे से ये सूख सके। तो बार बार में हाथ लगाइए इसे। अब यहाँ पर देखिए 30 मिनट हो चुकी है। यहाँ देखिए दाल अच्छे से सूख चुकी है। जब मैं इसे हाथ लगा रही हूँ, छू रही हूँ तो बिल्कुल भी पानी नहीं आ रहा है और दाल देखिए बढ़िया से सूख चुकी है। ये देखिए हाथ लगा रही हूँ तो पानी नहीं आ रहा ना इसमें। तो बस बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं है आपको इसे। जब मैं देखिए हाथों से इसे तोड़ूंगी, नाखून से इसे तोड़कर इसे चेक करेंगे, हम इसे गिरा रहे हैं तो देखिए किस तरह से गिर रही है। और जब आप इसे चेक करेंगे ना इस तरह तोड़कर, तब आपको एकदम गीली गीली लगेगी, लेकिन ये है बस पानी नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर पानी होगा तो जब हम इसे फ्राई करेंगे तो हमें परेशानी होगी। तो चलिए सूख चुकी है, इसे आधा घंटा लगा है सूखने में। अब यहाँ पर देखिए मैंने बर्तन में निकाल लिया है, पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं। अब देखिए आप इस तरह की स्ट्रेनर होगी तो आप उसमें बना लीजिए, इसमें बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती है। अगर आपके पास ये भी नहीं है तो आप देखिए इस तरह से झर आती है, इससे भी बना सकते हैं, इससे भी बहुत जल्दी बन जाती है दाल। और यहाँ पर अगर ये भी नहीं है आपके पास तो इस तरह की चाय छन्नी आती है ना, इसमें भी आप बना सकते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा, थोड़ा थोड़ा सा बनेगा, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और अगर आप कढ़ाई में डायरेक्ट डाल देंगे तो निकालने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा आपको। आप इस तरह से निकाल लीजिए, लेकिन अगर आपके पास बड़ी स्ट्रेनर होगी ना इस तरह की, तो बहुत ही आसानी हो जाएगी आपके लिए। और मैंने moong dal इसमें डाल दिए है देखिए। तो चलिए तेल भी मैंने गर्म रख दिया है और बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है आपको, थोड़ी-थोड़ी ही बनानी है। तो चलिए थोड़ा सा चेक कर लेते हैं डालकर। अब यहाँ देखिए मैंने दाल डाली और ऊपर उठकर आ गई है बढ़िया से, तेल गर्म हो चुका है। अच्छा, अब गैस को मीडियम कर देंगे और दाल को यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ी ली है, बहुत ज़्यादा नहीं ली है। और इस तरह से इसे चम्मच से थोड़ा-थोड़ा हिलाएंगे। और देखिए मैंने चने की dal Namkeen की रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर करी है और आपको लिंक आई बटन में मिल जाएगा या फिर एंड स्क्रीन पे देख लीजिएगा। और इसे इस तरह से चलाते रहिए। इसमें भी जब तक ये क्रिस्पी ना हो तब तक आपको इसे पकाना है और थोड़ा सा इसका कलर चेंज करना है हमें। ये देखिए इस तरह से मैं इसे चला रही हूँ, बार बार मैं इस तरह से आपको चलाना है। अगर आप नहीं चलाएंगे तो दाल एक साइड से ज़्यादा लाल हो जाएगी और दूसरी साइड इसकी पकी नहीं पाएगी। तो देखिए तेल इतना ही रखना है आपको, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लेना है। ये देखिए बार बार में हटाकर इसे ऊपर लेना है। अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा, अ, हमारी दाल ज़्यादा पक चुकी है या फिर ज़्यादा इसमें उफान आ रहा है तो आप थोड़ा ऊपर ले लीजिए इसे बार बार। ये देखिए, और जब इसमें आवाज़ आने लगे, छन छन की आवाज़ आने लग जाती है देखिए इसमें, तब आप समझ जाइएगा कि हमारी दाल बनकर तैयार हो चुकी है। ये देखिए इसे अच्छे से इस तरह से ही भून लीजिए।
और इसे भुनने में तीन से चार मिनट लगती है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। यहाँ देखिए दाल का कलर चेंज हो चुका है। देखिए दाल हमारी तैयार हो चुकी है। देखिए इसी तरह से हमें इसे बनाना है। ये देखिए इसमें आवाज़ भी आने लगी है, मैं आपको आवाज़ भी सुना दूँगी। इस तरह से एक्स्ट्रा ऑयल होता है ना, वो उसे निकाल दीजिए। और यहाँ पर देखिए मैं और दाल को फ्राई कर लेती हूँ। और अब मैं आपके साथ जो दूसरा तरीका है ना वो भी शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग होते हैं जो ऑयल की चीज़ें नहीं खाते हैं, उन्हें ऑयल पसंद नहीं होता है या फिर कम खाते हैं, उनके लिए भी ये दाल आप आसानी से बनाकर खा सकते हैं। तो पहले इसे फ्राई कर लेते हैं बढ़िया से, और इसी तरह से बार बार में हिलाते हुए उसे चलाते हुए ही बनाइएगा। ये देखिए, और ये नमकीन बहुत ही बढ़िया लगती है, बहुत टेस्टी लगती है, बच्चों को तो बहुत पसंद आती है ये। ये देखिए आप इसे ऊपर नीचे इस तरह से हिलाते रहेंगे ना तो बढ़िया से आपकी दाल क्रिस्पी हो जाएगी, बढ़िया क्रिस्पी हो जाएगी। और ये देखिए ये दाल पकने के बाद थोड़ी छोटी हो जाती है, इसलिए मैंने कहा था आपसे थोड़ी बड़े साइज वाली दाल आती है ना वो लेना आप। मूंग की दाल थोड़ी बड़े साइज में आती है, वही लीजिएगा। तो यहाँ देखिए ये भी अच्छे से पक चुकी है। अब क्या करेंगे, इसे सबको मैंने एक स्ट्रेनर में डाल दिया ताकि एक्स्ट्रा ऑयल होगा ना वो नीचे आ जाएगा। देखिए इस तरह से इसे छोड़ देंगे। और जो दूसरा तरीका है वो मैं आपको बताऊंगी, तो इसे छोड़ देते हैं। अब यहाँ देखिए मैंने कढ़ाई ली है। अब यहाँ देखिए कढ़ाई ली है और कढ़ाई बिल्कुल खाली है, कुछ भी नहीं है। देखिए ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं है, एकदम सूखी कढ़ाई है हमारी। इसमें क्या करेंगे, मैंने आधी दाल तो फ्राई करी है और आधी दाल मैं इसी तरह से बना रही हूँ। देखिए अब इसे हमें डायरेक्ट कढ़ाई में डाल देना है और इसे भूनना है। और इस तरह से भी ये दाल बहुत ही बढ़िया लगती है, नमकीन बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे आपको गैस को स्लो से थोड़ा सा तेज़ रखिएगा, बहुत ज़्यादा तेज़ मत रखिएगा, वरना क्या होगा ना कि दाल बाहर से पक जाएगी लेकिन अंदर से क्रिस्पी नहीं हो पाएगी, एकदम सॉफ्ट पड़ जाएगी। जब आप बाद में इसे हटाएंगे ना तो आपकी दाल सॉफ्ट हो जाएगी, इसलिए आपको इसे स्लो गैस पर भी इस तरह से धीरे धीरे पकाते हुए भूनना है। ये देखिए अब इसमें क्या करना है आपको, देखिए दाल देखिए किस तरह से खिल चुकी है, अलग अलग हो चुकी है और भुनने भी लगी है। देखिए थोड़ा थोड़ा इसका कलर भी आने लगा है। और देखिए दाल हमारी थोड़ी थोड़ी भुनने लगी है, अभी भुनकर तैयार नहीं हुई है। देखिए यहाँ देखिए अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा चिकनापन लाने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा चम्मच देसी घी। इसकी जगह आप तेल भी ले सकते हैं, लेकिन मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि कई लोग होते हैं ना तेल नहीं खाते हैं, ये उनके लिए। और घी मैंने इसलिए डाला है ताकि इसके ऊपर एक अच्छी सी शाइन आए और इसके अंदर टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा। और एकदम सेम ये उसी की तरह बनेगी, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए मैं इसे लगातार चलाते हुए भून रही हूँ और गैस मेरा स्लो से थोड़ा सा तेज कर रखा है मैंने, अच्छा कलर आ जाएगा इसके ऊपर और क्रिस्पी भी हो जाएगी। तब आपको समझ जाना चाहिए कि हमारी दाल बन चुकी है। इसमें भी आवाज़ आने लगेगी बढ़िया से और इसे पकाने में पाँच से छः मिनट लग जाएगी आपको। ये देखिए मैं इस तरह से जिस तरह उछाल रही हूँ ना इसे, तो लग रहा है हमारी दाल अच्छे से पक चुकी है। देखिए किस तरह से अलग अलग दाना हो गया है इसका।
ये देखिए, और कलर भी चेंज हो गया है। देखिए, ये तरीका है बिना फ्राई किए नमकीन बनाने का। हो गया ना आसान तरीका, बिना तेल वाली नमकीन। यहाँ देखिए मैं इसे लगातार चलाते हुए भून रही हूँ अभी, तो एक से दो मिनट के लिए ही भूनूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना होगा अब हमें। ये देखिए, और जब मैं इस तरह से इसे उठा रही हूँ तो मुझे आवाज़ आ रही है इसमें। और देखिए अब थोड़ा सा और कलर चेंज हो चुका है दाल का। देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ, दाल का कलर अच्छा आ गया है देखिए। और हमारी जो नमकीन है ना बनकर तैयार हो चुकी है। आपको दिख रहा होगा कलर देखिए कितना बढ़िया आ रहा है। ये देखिए, बस अब आप समझ जाइए कि आपकी जो नमकीन है ना बनकर तैयार हो चुकी है। अब आप इसे निकाल लीजिए। तो यहाँ मैं इसे अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ। और ये हमारी फ्राई करी हुई दाल है, ये देखिए, और बहुत ही क्रिस्पी है ये। और यहाँ जो मैंने डाली ये हमारी बिना फ्राई करी हुई दाल है। देखिए किस तरह से लग रही है, एकदम क्रिस्पी है। ये भी बहुत ही क्रिस्पी क्रिस्पी है दाल है। और दोनों दालें तैयार हो चुकी है, यानी कि नमकीन तैयार हो चुकी है। अब इसमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा नमक डालना है। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालते हैं। अगर आप चाहें तो चाट मसाला डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बस नमकीन ही डालूँ, सॉरी नमक ही डालूंगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा मुझे। तो देखिए हमारी दाल moong dal Namkeen बनकर तैयार है। ये देखिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।